Good morning students हम लोग पढ़ रहेते हैं Librarals, Radicals and Conservatives हमने Librarals के इससे पहली वाली वीडियो में जाना था कि उनकी क्या Ideas थे आज हम Radicals के बारे में जानेंगे जो Liberal है, Radicals है या Conservatives है इन सब का एक ही आइडिया था कि जो Society में उसमें Change आना चाहिए यह इनमें similarities थी, अब इसमें क्या आता, quantity of government which must be based majority, यह जो radicals है, यह बोलते थे कि जो majority के बल पर अपनी government बनानी चाहिए, इसमें किसी को भी ऐसा नहीं कि कि किसी को vote देने का अधिकार ही है, यह जो radicals थे, यह lower category के थे, lower category के लोगों को सभी को vote देने का अधिकार रखते थे, majority के based पर government बननी चाहिए, quantity of government which must be based on majority, यह जो इसमें कि उन्होंने women's को भी, इतना support किया है कि women's को भी vote देने का अधिकार होना चाहिए, उनके और इससे पहले जो आपने बढ़ा था, लिब्रस, लिब्रस में women's को vote देने का अधिकार नहीं था, इन्होंने women's को और जितने भी लोग हैं, चाहिए, वो गरीब हो, लोग को भी सबको vote देने का अधिकार होना चाहिए, they oppose the privilege of great land owners and wealthy factory owners, यानि की जैसे जमीदार होते थे, उनके पास उर्रड़ी बहुत सारी जमीन हुआ करते थी, एंड जो फैक्ट्री ओनर्स होते थे है ना तो उनके पास बहुत सारी जमीन हुआ कर देती तो वह बहुत सारी जमीन अगर किसी के पास है तो वह उसका कोई दुरिप्योग भी कर सकता है ना तो ऐसे जाधा लोग ना हो तो उसके लिए करते थे वह कुछ लोगों के हाथ में इसक शमीन आ जाए है एसा वो बिस्ट्राइग परते पसंद नहीं करते हैं और इस वर्स ओती की इससे सोसाइटी में कर कुछ लोगों के हाथों में जमीने आ जाएगी तो क्या होगा यह पावर आ जाएगी तो क्या होगा हमारे यह तो हीवार्टी जो भावना होती है वह या आइडियास थे, वो इस तरीके से अपनी ससाइटी में चेंग चाहते थे. हम नेक्स्ट वीडियों में कंजर्वेटिप्स के बारे में जानेंगे कि वो किस तरीके से ससाइटी में चेंग चाहते थे.